हेलो फ्रेंड्स, आप सबका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस क्लास में हम कक्षा नौ क्षितिज विषय के अध्याय बारह कैदी और Kokila के अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। हमने इस पुस्तक के अध्याय एक से लेकर ग्यारह तक के सभी पाठों के अभ्यास प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व कर लिया है। तो अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां जाके आप अपनी आवश्यकता अनुसार उन क्लासेस को भी देख सकते हैं। तो क्लास शुरू करने से पहले आपसे बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही Like कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए हम क्लास शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न दिया गया है वो है, कोयल की कूक सुनकर कवि की क्या प्रतिक्रिया थी? तो इसका जवाब हो जाएगा कि कोयल की कूक सुनकर कवि को लगता है कि कोयल कोई संदेश लेकर आई है, और संदेश कैसा है? संदेश विशेष है, तभी वो कब आई है? आधी रात्रि में आई है, नहीं तो वो क्या करती, सुबह की प्रतीक्षा करती। यानी कवि को ऐसा मन में लग रहा है कि कोयल कोई विशेष संदेश लेकर आई है, इसी कारण वो आधी रात को ही आ गई है। अगर संदेश विशेष नहीं होता तो वो सुबह की क्या करती, प्रतीक्षा करती। दूसरा प्रश्न है, कवि ने कोकिल के बोलने के किन कारणों की संभावना बताई? यानी कवि है वो उस कोकिल के बोलने के पीछे किन संभावनाओं को बता रहा है कि आखिर कोयल रात के समय आकर क्यों बोल रही है। तो देखें, कवि ने Kokila के बोलने के निम्नलिखित कारणों की संभावना बताई है। पहला, कवि को क्या लगता है कि Kokila कोई विशेष संदेश देना चाहती है। दूसरी, उन्हें क्या संभावना लगती है कि उसे क्या है, कोई समस्या है, यानी कोयल को क्या है, कोई समस्या है और इसी कारण वो आधी रात्रि में आकर बोल रही है। तीसरा, उन्हें क्या लगता है कि समस्या कैसी है, अत्यंत ही गंभीर है, इसीलिए वह सुबह होने की प्रतीक्षा नहीं कर सकती है और इसी कारण वो अर्धरात्रि में आकर बोल रही है। अगली, उन्हें लगता है कि Kokila को लेखक की जंजीरों को देखकर क्या आ रही है, दया आती है और वह उन्हें क्या चाहती है, उन्हें खोलना चाहती है। ठीक है, अगला उन्हें लगता है कि रात की कालिमा के सहारे अपने काले कष्ट को वो क्या करना चाहती है, दूर करना चाहती है। यानी लेखक को Kokila के बोलने के पीछे ये संभावना क्या होती है, नजर आती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस शासन की तुलना तम के प्रभाव से की गई है और क्यों? तम का मतलब होता है अंधेरा। ठीक है, तो यहां पर अंग्रेजी शासन की तुलना कवि ने अंधकार के प्रभाव से की है, क्योंकि अंग्रेजी सरकार की जो कार्य प्रणाली है वो बिल्कुल कैसी है, काली है, अंधेरे की तरह। रात का जो अंधेरा होता है उस रात के अंधेरे की तरह बिल्कुल काली है। यह अन्याय जो शब्द है वो किसका प्रतीक है? अंधकार का प्रतीक है, क्योंकि अंग्रेजों की शासन प्रणाली कैसी है? बिल्कुल अन्यायपूर्ण है। इस कारण से लेखक ने अंग्रेजी शासन की तुलना तम के प्रभाव से की है। ठीक है, अगला प्रश्न है, कविता के आधार पर पराधीन भारत की जेलों में दी जाने वाली यंत्रणाओं का वर्णन कीजिए। कि इस कविता के आधार पर कि प्राचीन समय में जब भारत पराधीन था, अंग्रेजों का गुलाम था, तो कैदियों को जेलों में किस प्रकार की यातनाएं दी जाती थी उसके बारे में हमें बताना है। तो कविता के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि उस तत्कालीन समाज में अंग्रेजों के द्वारा भारतीय कैदियों को तरह तरह की कई सारी यातनाएं दी जाती थी, जैसे उन्हें अंधेरी काल कोठरी में जंजीरों जंजीरों से बांध कर रखना, जहां कोठरी का क्षेत्र क्या था, बहुत ही सीमित था, यानी एक छोटी सी कोठरी के अंदर काल कोठरी में उस जो भारतीय नागरिक थे उन भारतीयों को बांध के रखना, ठीक है, वहां कैदियों का रहना क्या था, बहुत ही मुश्किल था, तथा इस काल कोठरी में रोना भी क्या था, एक गुनाह था। और ऐसा करने से अंग्रेजों द्वारा क्या जाती थी, भारतीयों को बहुत ही कठिन सजा दी जाती थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, भाव स्पष्ट कीजिए, मृदुल वैभव की रखवाली सी कोकिल बोलो तो। तो इस कथन का जो आशय है वो ये है कि यहाँ पर कवि का जो तात्पर्य है, इस मृदुल वैभव से किसका तात्पर्य है, कोयल की मीठी तथा कोमल आवाज से है, जिसकी आवाज में मिठास होने के बाद भी जब वह वेदनापूर्ण आवाज में चीख उठती है तो कवि उससे उसकी वेदना का क्या करना चाहता है, कारण पूछता है कि वो अपनी उस आवाज में उस वेदना को क्यों शामिल कर रही है, या उस अपनी उस सीख या आवाज के जरिए किन दुखों या वेदना को वो प्रकट करना चाहती है। ठीक है, दूसरा कथन है, हूं मोट खींचता लगा पेट पर जुआ, खाली करता हूं ब्रिटिश अकड़ का कुआ। तो इस कथन का आशय क्या हो जाएगा कि अंग्रेजी सरकार कवि से पशुओं के समान क्या कराती है, परिश्रम करवाती है। यानी जो अंग्रेजी सरकार है उन कैदियों से जो बेचारे उस काल कोठरी में बंद है उनसे पशुओं जैसे क्या कराते हैं, परिश्रम करवाते हैं। कवि के पेट पर जुआ बांधकर कुएं से क्या निकाला जाता है, पानी निकाला जाता है। यानी जैसे प्राचीन समय में बैलों की सहायता से पानी निकाला जाता था, अब वही क्रिया इंसानों के साथ की जा रही है और उस कवि के पेट पर जुआ यानी जो रस्सा बांध के उनसे क्या किया जा रहा है, कुएं से पानी निकलवाया जा रहा है। परंतु इससे भी वे दुखी नहीं होते तथा अंग्रेजी सरकार के षड्यंत्र को विफल कर उनकी अकड़ को क्या करना चाहते हैं, वो समाप्त कर देना चाहते हैं। यानी उस अंग्रेजों की गुलामी की जंजीर को वो क्या करना चाहते हैं, तोड़ना चाहते हैं। अगला प्रश्न है, अर्धरात्रि में कोयल की सीख से कवि को क्या अंदेशा है? यानी आधी रात में जो कोयल आके बहुत जोर जोर से सीख रही है उससे कवि को क्या अनुमान लग रहा है, कवि क्या सोच रहा है? तो आधी रात में कोयल की सीख से कवि को यह आशंका होती है कि कोयल को किसी प्रकार का क्या है, कष्ट है। कवि को लगता है कि जो कोयल है वो किसी डाकू की क्या है, कैद में है और जो उसे पेट भर के खाना भी नहीं दे रहा है और उसे तरह तरह की मानसिक अथवा शारीरिक यातनाओं को क्या करना पड़ रहा है, सहन करना पड़ रहा है। और इन दुखों से परेशान होकर वो बेचारी कोयल आधी रात के समय अपनी दुख या वेदना को क्या कर रही है, सीख सीख के प्रकट कर रही है। ठीक है, अगला प्रश्न है, कवि को कोयल से ईर्ष्या क्यों हो रही है? यानी कवि को कोयल से ईर्ष्या क्यों हो रही है, इसका कारण क्या है? तो कवि को कोयल से ईर्ष्या हो रही है, इसका सबसे बड़ा कारण क्या है? कोयल की स्वतंत्रता, कोयल की स्वतंत्रता, जबकि कवि की क्या है, पराधीनता। मतलब वो कोयल कम से कम स्वतंत्र तो है, कम से कम खुले वातावरण में तो रह सकती है, जबकि कवि को तो इतनी आजादी भी नहीं है, वो तो क्या है, किसी का गुलाम है और वहां पर काल कोठरी में क्या है, बंद है। कवि अंग्रेजी सरकार की काल कोठरी में क्या है, कैद है, परंतु कोयल हरियाली डाली पर तो कम से कम रहती है। वह पूरे आकाश में स्वतंत्र उड़ सकती है, परंतु उस कवि की दुनिया तो क्या है, वो काल कोठरी की अंधकार में जीवन में वो सिमट कर रह गई है। यानी कवि का जीवन तो उस अंधेरे वाली काल कोठरी में ही सिमट कर रह गया है। कोयल गीत गाकर अपनी खुशी तो कम से कम जाहिर कर सकती है, परंतु कवि के लिए तो रोना भी क्या है, गुनाह है। उसकी मुझे क्या मिलती है, अगर वो रो भी लेता है तो उसकी उसे सजा मिल जाती है। तो अपने उन स्थिति की तुलना कोयल की उन स्थिति से कर कर कवि को क्या हो रही है, कोयल से ईर्ष्या हो रही है कि कोयल को कम से कम इतनी तो आजादी है, जबकि कवि को तो इतनी भी आजादी नहीं है। अगला प्रश्न है, <clears throat> कवि के स्मृति पटल पर कोयल के गीतों की कौन सी मधुर स्मृतियां अंकित है जिन्हें वह अब नष्ट करने पर तुली है? यानी कवि के दिमाग में कोयल के गीतों की वो कौन सी मधुर स्मृतियां अभी भी छपी हुई है जिन्हें वो कोयल अब क्या करने हुई है, नष्ट करने पर तुली हुई है। तो कवि के स्मृति पटल पर कोयल के गीतों की कुछ मधुर स्मृतियां क्या है, अंकित है। और वो स्मृतियां क्या है कि कोयल हरी डाली पर बैठकर अपनी मधुर वैभवशाली आवाज से संपूर्ण सृष्टि को क्या करती है, अलंकृत करती है, सबका मन मोह लेती है। उसके मधुर गीतों से क्या होती है, खुशी झलकती है। वह स्वतंत्रता पूर्वक अपना गीत गाती है, परंतु अब वह अपनी इन विशेषताओं को नष्ट करने पर तुली हुई है और वह आधी रात्रि में चिल्ला चिल्ला कर जो अपना संदेश दे रही है उससे वह कैसी बावली सी यानी पागल सी प्रतीत हो रही है। ठीक है, इस कारण से कवि के मन में कोयल के प्रति जो प्रेम भाव था, जो उसकी मधुर यादें उसके दिमाग में छपी हुई थी, वो भी उन्हें अब क्या कर रही है, जैसे मानो उन्हें मिटाने पर तुली हुई है।
अगला प्रश्न है, हथकड़ियों को गहना क्यों कहा गया है? यानी इस कविता में कवि ने हथकड़ियों को गहना क्यों कहा है? तो कवि ने हथकड़ियों की तुलना किससे की है? गहनों से है, क्योंकि भले ही यह कवि के लिए क्या है, हथकड़ी है, परंतु ब्रिटिश सरकार द्वारा ये दी गई क्या है, पराधीनता है। और ये किसका प्रतीक है? ये ब्रिटिश राज का प्रतीक है। जैसे गहने सौंदर्य का प्रतीक होते हैं, ठीक यहाँ पर कवि के लिए वो हथकड़ियां किसका प्रतीक है? ब्रिटिश राज की पराधीनता का प्रतीक है कि वो ब्रिटिश राज का गुलाम है जो अंग्रेजों के द्वारा उन्हें पहनाई गई है। इस कारण से कवि उस हथकड़ियों की तुलना किससे कर रहा है? गहनों से कर रहा है कि समझ लीजिए उनके लिए वो हथकड़ियां अंग्रेजी सरकार द्वारा दी गई क्या है, गहने हैं। अगला प्रश्न है, काली तू ए लाली, ये वाली जो पंक्ति है, इन पंक्तियों में काली शब्द की आवर्ती से उत्पन्न चमत्कार का विवेचन कीजिए कि यहाँ पर जो काली शब्द है उससे क्या हमें पता चलता है, यानी इस काली शब्द का यहाँ पर तात्पर्य क्या है। तो इन पंक्तियों में कवि ने कुल कितनी बार, नौ बार काली शब्द प्रयुक्त किया है। यहाँ पर जो काली शब्द है उसका कई अर्थों में प्रयोग किया गया है। कहीं पर इसकी तुलना ब्रिटिश सरकार की काली करतूत से की गई है, तो कहीं पर यहाँ ये वातावरण की कालीमा का क्या है, प्रतीक है। तो कहीं कहीं जो काली शब्द है वो किसको व्यक्त कर रहा है, निराशा को व्यक्त कर रहा है। तो यानी कि जो काली शब्द यहाँ पर बार बार यूज हो रहा है वो बार बार अलग अलग अर्थों में यूज हो रहा है। कहीं कहीं वो ब्रिटिश सरकार की पराधीनता को बता रहा है, कहीं वो वातावरण की जो कालिमा है, रात का जो गहन अंधकार है उसको बता रहा है, तो कहीं पर वो निराशा को प्रकट कर रहा है। ठीक है, अगला प्रश्न है, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए, किस दावानल की ज्वालाएं है दिखी। और दूसरा कथन है, तेरे गीत का कहावे वहां रोना भी है मुझे गुनाह, तेरी विषमता तेरी मेरी बजा रही तिस पर रणभेरी। इन दोनों कथनों का हमें क्या बताना है, काव्य सौंदर्य बताना है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं पहले कथन की। तो यहाँ कवि कोयल की वेदनापूर्ण आवाज पर अपनी क्या व्यक्त कर रहा है, आशंका व्यक्त कर रहा है। अपनी प्रश्नात्मक शैली से कवि कोयल के कष्ट का क्या लगा रहा है, अनुमान लगा रहा है कि कोयल को कुछ न कुछ तो कष्ट है, इसी कारण वो आधी रात्रि में आकर क्या कर रही है, चिल्ला रही है। कवि ने बिंबात्मक शैली का प्रयोग किया है और साथ ही भाषा में सहजता और क्या है, सरलता है। ठीक है, दूसरे कथन का जो काव्य सौंदर्य है इन पंक्तियों में कवि ने अपने और कोयल के जीवन की विषमता की ओर क्या किया है, संकेत किया है। यानी कोयल और कवि के जीवन में क्या अंतर है कि कोयल कम से कम खुले वातावरण में रह रही है, वो हरियाली की हरी भरी डालियों पर बैठकर अपना गीत सुना पा रही है, लेकिन कवि के जीवन में तो ऐसा भी कुछ भी नहीं है। एक तो वो ऊपर से काल कोठरी में बंद है, साथ ही उसको रोना भी क्या है, वहां पर गुनाह है। तो कवि ने यहाँ पर किसका उपयोग किया है, तुकबंदी का उपयोग किया है कि वो अपने जीवन की तुलना किससे कर रहा है, कोयल से कर रहा है। अपनी और कोयल के जीवन की उसने क्या की है, तुलना की है और साथ ही सरल भाषा का प्रयोग किया है। अगला प्रश्न है, कवि जेल के आसपास अन्य पक्षियों का चहकना भी सुनता होगा, लेकिन उसने Kokila की बात क्यों की है? प्रश्न है कि कवि अपने आसपास कई सारे पक्षियों की आवाज सुनता होगा, तो फिर कवि ने यहाँ पर कोयल की आवाज का ही जिक्र क्यों किया है, इसका हमें जवाब देना है। तो यहाँ पर Kokila किसका प्रतीक है, भारत माता का प्रतीक है। Kokila कभी भी यानी कोयल कभी भी रात के समय नहीं बोलती, लेकिन एक दिन वो रात के आधी रात्रि में आकर बोल रही है, जिसकी वजह से उसकी आवाज से कवि को किसकी अनुभूति होती है, वेदना की, दुख की अनुभूति होती है। अतः रात को उसका इस प्रकार से करुण स्वर में गाना आने वाले किसी संकट का कवि को प्रतीक लगता है कि वो किसी आने वाले संकट के बारे में पहले से क्या दे रही है, चेतावनी दे रही है। Kokila की आवाज अन्य पक्षियों से अधिक मधुर और कैसी होती है, भिन्न होती है। इसीलिए कवि ने यहाँ पर बाकी पक्षियों की बजाय किसकी बात की है, Kokila की बात की है। ठीक है, अगला प्रश्न है, आपके विचार से स्वतंत्रता सेनानियों और अपराधियों के साथ एक सा व्यवहार क्यों किया जाता होगा? इसका हमें कारण बताना है कि एक जो भारत के स्वतंत्रता सेनानी थे और एक जो अपराधी थे, उन दोनों के साथ एक जैसा व्यवहार अंग्रेजों के द्वारा क्यों किया जाता होगा, इसका हमें कारण बताना है। तो ब्रिटिश सरकार स्वतंत्रता सेनानी हो या फिर अपराधी हो, उन दोनों में कोई अंतर नहीं समझती थी। अगर उनका कोई विरोध कर रहा है या उनके साथ गलत कर रहा है तो वो सब अंग्रेजी सरकार के क्या है, दुश्मन है। ब्रिटिश सरकार ने भारतीयों के अधिकार को क्या कर लिया था, छीन लिया था। भारतीयों को कोई अधिकार नहीं था। अतः अपने अधिकारों की प्राप्ति और भारतवासियों को आजादी दिलाने के लिए स्वतंत्रता सेनानियों ने क्या किया, बहुत ही अधिक संघर्ष किया और भारतीयों पर अपना वर्चस्व कायम रखने और स्वतंत्रता सेनानियों के मनोबल को तोड़ने के लिए वे स्वतंत्रता प्रेमियों और अपराधियों दोनों के साथ एक जैसा व्यवहार करते थे, ताकि वो ये समझते थे कि उनके इस बहुत ही कठिन यातनाओं और उनके द्वारा उनके द्वारा दी जाने वाली कठिन सजाओं से कई सारे व्यक्ति या स्वतंत्रता सेनानी क्या हो जाएंगे, डर जाएंगे और उनका विरोध करना क्या कर देंगे, छोड़ देंगे। इसी कारण से वो जैसा व्यवहार अपराधियों के साथ करते थे वैसा का वैसा व्यवहार वो किसके साथ करते थे, स्वतंत्रता सेनानियों के साथ भी करते थे, ताकि वो चाहते थे कि अंग्रेजों का जो वर्चस्व है वो कायम बना रहे और कोई भी भारतीय उनके खिलाफ आवाज नहीं उठा सके। तो इस प्रकार हमने आपके अध्याय के सभी अभ्यास प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व कर लिया है। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको क्लास पस-, पसंद आई है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।